नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैली शर्मा और आप देख रहे हैं NJP haryana. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि chhath puja का शुभारंभ हो गया है, नहाए खाए के साथ इस पूजा का शुभारंभ हुआ है। इसी विषय पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ है पूर्वांचल छठ पूजा समिति के प्रधान राजीव जी। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है।
Thank you NJP का और वैद्य साहब का, जो आज हमें मौका मिला chhath puja के ऊपर बोलने का।
जी। सर, आप यही बताइए कि chhath puja का शुभारंभ कैसे क्या होता है, क्या क्या रीति रिवाज होते हैं, उनके बारे में बताइए।
आज chhath puja का श्री गणेश हुआ, जो व्रती हैं चावल और कद्दू के सब्जी के साथ नहा स्नान करने के बाद इन्होंने ग्रहण किया प्रसाद के रूप में, और आज उनके शरीर के अंदर व्रत का प्रवेश हुआ chhathi mai का, और आज से नहाई खाई से व्रत स्टार्ट हो गया उनका। और
ये पूजा संपन्न कब होगी?
कल खरना है, खरना के दिन गुड़ के चावल, गुड़ और चावल के खीर और प्लेन जो गेहूं के आटे की रोटी होता है वो प्रसाद के रूप में ग्रहण करते हैं। कल खरना के दिन बिना अन्न पानी के व्रती पूरे दिन रहेंगे और प्रसाद ग्रहण के अगले दिन जो सायंकाल का अर्घ है chhath puja का, सूर्य डूबते हुए सूर्य को अर्घ देंगे और अर्घ के अगले दिन प्रातःकाल सूर्य देव के अर्घ देने के बाद वो अन्न जल ग्रहण करेंगे। छत्तीस घंटे का उनका बिना अन्न और जल का व्रत है।
जी, संपन्न के समय क्या प्रक्रिया होती है, जैसे सूर्य को देखते हुए या कैसे क्या होता है?
सूर्य को देख, सूर्य जब उदय होगा प्रातःकाल तो जो प्रसाद के रूप में ठेकुआ और गागर एक बड़ा रूप होता है, नींबू का बहुत बड़ा रूप, नारियल और जितने भी फल हैं वो सूर्य भगवान के अर्पित करते हैं।
जी जी
और अर्पित करने के बाद जब जल से सूर्य सूर्योदय हो जाएगा तो बाहर निकल के और संपन्न करते हैं।
जी, धन्यवाद।